नमस्कार दोस्तों, class10 economics यानी हमारी अर्थव्यवस्था का चैप्टर फाइव रोजगार एवं सेवाएं का क्वेश्चन नंबर तीन मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। ठीक है, आपके बुक में क्वेश्चन दिया गया है सरकारी सेवा किसे कहते हैं। ठीक है, आपको यहाँ पर सरकारी सेवा के बारे में जानना है। दोस्तों, आपने सरकारी नौकरी के बारे में सुना होगा। ठीक है, सरकारी नौकरी को ही सरकारी सेवा कहते हैं, समझे। यहाँ पर देखिए, ऐसा सेवा जिसके अंतर्गत देश व राज्य की सरकार लोगों को काम के बदले, ठीक है, मासिक वेतन देती है और इसके बदले जो है उनसे विभिन्न क्षेत्रों में काम लेती है, तो उसे सरकारी सेवा कहा जाता है। दोस्तों, बातों को आप समझिए। देखिए, आपने गवर्नमेंट टीचर को देखा होगा, गवर्नमेंट डॉक्टर को देखा होगा, गवर्नमेंट इंजीनियर को देखा होगा। ये सब लोग जो है सरकारी नौकरी करते हैं, यानी सरकारी सेवा के लिए काम करते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपका आंसर कहता है कि देश और राज्य की सरकार जो है लोगों को काम के बदले, जैसे कि डॉक्टर जो है वो अस्पताल में काम करता है, ठीक है, गवर्नमेंट डॉक्टर जो अस्पताल में काम करता है, उसके काम के बदले जो है सरकार उन्हें मासिक वेतन देती है, यानी महीने में पैसा देती है। ठीक है, जो इंजीनियर होता है वो जो काम करता है, ठीक है, उसे भी मासिक वेतन मिलती है। इसी को जो है सरकारी सेवा कहते हैं। ठीक है, देखिए, अगर कोई आदमी दुकान खोलकर बैठा हुआ है, ठीक है, अपना पर्सनल दुकान चला रहा है, तो उसे आप सरकारी सेवा नहीं कहेंगे, मतलब सरकारी नौकरी जो करता है ना उसे आप सरकारी सेवा कहेंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए उदाहरण है आपके सामने, सैन्य सेवा, शिक्षा सेवा, स्वास्थ्य सेवा, अभियंत्रण सेवा, वित्त सेवा, बैंकिंग सेवा। दोस्तों, सैन्य सेवा, आर्मी को देखा होगा आपने, ठीक है, ये सब क्या है, ये सरकारी सेवा के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, शिक्षक जो होते हैं, गवर्नमेंट शिक्षक, गवर्नमेंट टीचर जो होते हैं वो भी सरकारी सेवा के अंतर्गत आते हैं। गवर्नमेंट डॉक्टर जो होते हैं, गवर्नमेंट इंजीनियर जो होते हैं, या फिर जो भी बैंक में काम करते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय, सारे जो लोग हैं वो आते हैं इसके अंतर्गत। ठीक है, सरकारी सेवा के अंतर्गत आते हैं, इसे याद रखिए। तो क्वेश्चन आंसर को आप पढ़ लीजिए। Thank you.